नमस्कार, हमारी पेशकश में आप सबका स्वागत है। आपके साथ मैं हूं साकिब सुमन। जी हां, बात अब धीरे धीरे जिस तरीके से विधानसभा चुनाव की तरफ हम आगे बढ़ रहे हैं, सितंबर और अक्टूबर के महीने में HARYANA में विधानसभा चुनाव होने वाले हैं। HARYANA की सत्ता पर कौन काबिज होगा ये हमें इस चुनाव के बाद पता चल पाएगा। लेकिन उससे भी अहम सवाल ये है कि दस लोकसभा सीटों के परिणाम ने क्या विधानसभा चुनाव की कोई एक जमीन तैयार कर दी है, और अगर ऐसा है तो इस जमीन पर फ्रंट फुट पर कौन खेलेगा और बैक फुट पर कौन खेलेगा ये तय करना होगा। लेकिन उससे इतर रामविलास शर्मा, प्रदेश के शिक्षा मंत्री, उनका एक स्टेटमेंट सामने आया है, बहुत मायने रखता है ये स्टेटमेंट, जरा सुनिए आप।
पूर्व में था सन्नी देओल के लिए, तो वहां मैंने कहा था कि हम सब सीटें जीतेंगे और तीन सौ तिरपन का अंक बताया था। भोले शंकर की कृपा से देश की जनता ने वही जनादेश दिया और HARYANA की विधानसभा का चुनाव भी हम सत्तर से ऊपर बेहतर सीटें लेकर के अब हम फिर से पांच साल के लिए काम करने की अनुमति HARYANA की बहादुर जनता से मांगे। गुरदासपुर में था सन्नी देओल के लिए, तो वहां मैंने कहा था कि हम सब सीटें जीतेंगे और तीन सौ तिरपन का अंक बताया था। भोले शंकर की कृपा से देश की जनता ने वही जनादेश दिया और HARYANA की विधानसभा का चुनाव भी हम सत्तर से ऊपर बेहतर सीटें लेकर के अब हम फिर से पांच साल के लिए काम करने की अनुमति HARYANA की बहादुर जनता।
टारगेट बहत्तर, ये शिक्षा मंत्री ने कह दिया है कि HARYANA के विधानसभा में टारगेट बहत्तर है, और जिस तरीके से भारतीय जनता पार्टी अपने सभी टारगेट्स को अचीव कर रही है, क्या ये मानकर चला जाए कि इस टारगेट को भी अचीव कर पाएगी भारतीय जनता पार्टी? हालांकि प्रदेश की नब्बे विधानसभाओं में से इस लोकसभा चुनाव में उन्यासी यानी कि उन्यासी सीटों पर लीड किया भारतीय जनता पार्टी ने। अब टारगेट बहत्तर का नारा रामविलास शर्मा की तरफ से दिया जा रहा है और उम्मीद यही है कि आखिर जिस तरीके से लोकसभा चुनाव में नरेंद्र मोदी, उनके साथ साथ अमित शाह, इनकी रैलियों ने भी एक असर दिखाया, तो विधानसभा चुनाव में तो ताकत पूरी तरीके से झोंक दी जाएगी। हालांकि कुछ और प्रदेश भी हैं जहां पर सबको नजर रखनी चाहिए, क्योंकि जिस तरीके से लोकसभा चुनाव के साथ साथ ओडिशा का विधानसभा चुनाव हुआ, वहां पर बीजू जनता दल ने, नवीन पटनायक ने अपनी सरकार एक बार फिर से बनाई। चूंकि लहर भारतीय जनता पार्टी के साथ चल रही थी, नरेंद्र मोदी की लहर भी देखने को मिली, लेकिन इसके बावजूद विधानसभा चुनाव में वहां पर हार का सामना करना पड़ा। विधानसभा के मसले शायद अलग, लोकसभा के मसले शायद अलग, लेकिन किन मुद्दों पर, किन मसलों पर HARYANA का विधानसभा चुनाव लड़ा जाएगा, विकास की कितनी बात होगी, जात पात की कितनी बात होगी और नॉन जाट और जाट की कितनी बात होगी, ये सवाल है जिसका जवाब HARYANA की जनता को तलाशना है। लेकिन क्षेत्रीय दलों की राजनीति, उनका भविष्य, ये तमाम चीजें दांव पर होगी।
तो ये एक ऐसा मसला है जिस पर लगातार राजनीतिक दल अभी से तैयारी करनी शुरू कर दे, क्योंकि बमुश्किल दो से तीन महीने का वक्त इन तमाम राजनीतिक दलों को मिलेगा। ऐसे में कई पार्टियां ऐसी जिनका जनाधार लगभग लगभग खत्म होता हुआ नजर आ रहा है पिछले दो तीन चुनाव के दौरान, जो इसी साल हमने देखे हैं। और अब सवाल ये उठता है कि आखिर राजनीतिक दल जो हैं वो किस तरीके से आगे बढ़ेंगे। चार खास मेहमान हमारे साथ अलग अलग राजनीतिक दलों के वो जुड़े हुए हैं। आइए उनसे सबसे पहले चर्चा करते हैं, समझते हैं, लेकिन उनसे पहले तारुफ करा दूं मैं एक एक करके इन तमाम राजनीतिक दलों के जो प्रतिनिधि इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं। आम आदमी पार्टी की तरफ से धर्मेंद्र हिंदुस्तानी साहब हमारे साथ जुड़े हैं, स्वागत सर आपका। वंदना पोपली जी हमारे साथ जुड़े हुए, भारतीय जनता पार्टी की तरफ से बहुत बहुत स्वागत है आपका। सतबीर सैनी साहब हमारे साथ जुड़े हुए हैं, इनेलो की तरफ से बहुत बहुत स्वागत है आपका। और बालमुकुंद शर्मा जी भी हमारे साथ जुड़े हुए हैं, बहुत बहुत स्वागत है आपका भी शर्मा जी। शुरुआत बहत्तर प्लस का नारा दे रहे हैं वंदना पोपली जी, आपके शिक्षा मंत्री, यही टारगेट लेकर के आप लोग आगे बढ़ेंगी?
देखिए, ये जो नारा नारे की आप बात कर रहे हैं, ये तकरीबन हम काफ़ी दिनों से बात कर रहे हैं कि इस बार जो मनोहर सरकार है सत्तर से ऊपर सीटें लेकर आएगी, क्योंकि लोकतंत्र की खूबसूरती है। लोकतंत्र में अगर आप जनता के काम कर रहे हैं तो जनता आगे बढ़कर आपको प्यार और सम्मान देती है। अगर मैं बात करूं लोकसभा चुनाव की कि किस तरह से दस में से दस सीटें देकर HARYANA की जनता ने अपना सम्मान, प्यार और स्नेह हमारे को दिया है, तो मुझे लगता है जो बुलंद भारत की बुलंद तस्वीर बन रही है उसी को आगे करते हुए HARYANA की जनता अपना विश्वास हम पर जताएगी और हम दोबारा से सत्तर से ज़्यादा सीटें लेकर, वो डिपेंड करता है कि जनता का कितना प्यार बरसता है, लेकिन कम से कम सत्तर सीटें जो हैं इस बार विधानसभा चुनाव में भारतीय जनता पार्टी को मिलने वाली है। उसके पीछे
क्या लोकसभा चुनाव के जो रिजल्ट हैं उसे ही आप पैमाना मान रही हैं?
नहीं, मैं सिर्फ लोकसभा के चुनाव के रिजल्ट को पैमाना नहीं मान रही। अगर मैं बात करूं मेयर चुनाव की, ऐसा नहीं है कि पहली बार ही हम कसौटी पर खरे उतर रहे हैं। आप मेयर चुनाव की बात कर लीजिए, जींद इलेक्शन की बात कर लीजिए और रिसेंटली अभी लोकसभा चुनाव की बात करें तो HARYANA की जनता मनोहर लाल खट्टर जी की सरकार को लगातार से पसंद कर रही है कि जिस तरह से पारदर्शी सरकार मनोहर लाल खट्टर जी ने दी है इस प्रदेश को, और वो आगे भी चाहेंगे कि जो मुख्यमंत्री हैं वो खट्टर जी ही बने रहें।
ठीक है, जरा मैं रुख करना चाहता हूं बालमुकुंद शर्मा जी का। बालमुकुंद शर्मा साहब, बैठकों का दौर भी जारी है, आज सभी नेता मिल भी रहे हैं, लेकिन उससे इतर अगर बहत्तर प्लस का नारा बीजेपी की तरफ से दिया जा रहा है या सेवेंटी प्लस का नारा बीजेपी की तरफ से दिया जा रहा है, तो बचता क्या है आप लोगों के लिए फिर?
नहीं, चलो वो तो उनका एक अधिकार है, उनकी पार्टी का अपना मैंने प्रोग्राम है कि वो सेवेंटी प्लस करें या नाइन्टी प्लस करें, तो देखो उसमें तो नहीं हम जा सकते। लेकिन मैं ये कहना चाहूँगा कि जिस तरीके से कांग्रेस ने लोगों के बीच में रही है, सेवा की है, सेवा भाव से राजनीति की है हमेशा से। हमने तो राजनीति के आयाम इस तरीके से स्थापित किए हैं कि केवल राजनीति जो है ना आखिरी छोर तक बैठे हुए व्यक्ति तक पहुंचनी चाहिए, सारी सुविधाएं या जो भी जो भी सरकार से बन पड़ता है वो करें। ये जो भारतीय जनता पार्टी के लोग हैं, आपको पता ही है देश में। एक और अच्छी बात आपने साकेत जी कही कि अभी पीछे पांच चुनाव हुए थे विधानसभाओं के प्रदेशों में, पांच में से एक भी प्रदेश में बीजेपी नहीं आई, यानी कि जीरो पे सिमट गई थी। अभी चार हुए, चार में जो बड़ी स्टेटें हैं उनमें जो क्षेत्रीय दल वो सत्ता में आए हैं, उनमें पहले जो थे उसमें तीन में कांग्रेस आई है। इसलिए बीजेपी का ये कहना, देखिए कई तरह के सेंटीमेंट इन्होंने लोगों ने खड़े किए। जैसे बीजेपी पार्टी दो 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 एक एम पी थी, इनके दो नंबर की पार्टी थी, दो से सौ हो गए थे भगवान राम का नाम लेकर के, भगवान राम के आस्था के हमारे प्रतीक हैं, दो से सौ हो गए थे। और अब एक छदम राष्ट्रवाद का इन्होंने मुद्दा छेड़ा, ये पुलवामा की घटना होने के बाद एक एयर स्ट्राइक कर दिया, ये कर दिया, इस तरीके की घटना से पूरा वातावरण इन्होंने तैयार कर दिया छदम राष्ट्रवाद का। और कोई आदमी मुद्दों पर अगर बात करता तो उसको कहते हैं आप पाकिस्तान चले जाइए। जब रोजगार और बेरोजगारी की बात करते हैं कोई भी विपक्षी दल कहता है कि आप पकौड़े बनाइए, पकौड़े भी एक रोजगार है। तो भ्रमित करके कि मैं पहले भी देखिए HARYANA तीन बार जला, कोई पार्टी भारतीय जनता पार्टी कहीं नजर नहीं आई, कोई सरकार कहीं नजर नहीं आई। HARYANA तीन तीन बार, जब से HARYANA बने उन्नीस सौ छियासठ से आज तक HARYANA में कभी सेना नहीं बुलानी पड़ी। यहाँ तीन तीन बार प्रदेश जला, सेना बुलाई और मुख्यमंत्री मनोहर लाल खट्टर जो है प्रदेश के सी एम ऑफिस से बाहर नहीं निकले, कोई इन्होंने कार्रवाई नहीं की। मैं समझता हूँ इनकी इनकी जो ये सोच थी कि प्रदेश में भाईवार भाईचारा बटे, उस बंटवारे का इनको फायदा मिला है। सौ फीसदी मैं ये मानना चाहता हूँ, हालांकि मैं राजनीतिक आदमी हूँ और अच्छी सोच से राजनीति करना चाहता हूँ, खुद मैं अपने आप में एक पढ़ा लिखा नौजवान हूँ। मैं ये समझता हूँ जिस तरीके से जातिगत इन्होंने एक व्यवस्था बनाई तो वो व्यवस्था आज प्रदेश में कहीं ना कहीं एक भाईचारा टूट गया है। और प्रदेश में ऐसी व्यवस्था कर दी, जाट नॉन जाट, हिंदू मुस्लिम, यहाँ तक कि जो हिंदू जो मुस्लिम पति पत्नी है उनको भी ये प्रधानमंत्री जी खुद भाषण देते हैं कि कांग्रेस पार्टी मुस्लिम पुरुषों की पार्टी है और भारतीय जनता पार्टी मुस्लिम स्त्रियों की पार्टी है। तो इस तरीके से बंटवारा ढूंढते हैं लोग। तो बंटवारे की राजनीति इन्होंने की है, वो मैं समझता हूँ कि समय अभी अच्छा नहीं है।
ठीक है, ठीक है, सतबीर सतबीर सैनी साहब का जरा रुख कर लेते हैं।
अच्छा जब समय आएगा तो उन चीज़ों पर, विषयों पर भी हम बात करेंगे।
सैनी साहब, आज आप लोगों की बैठक हुई, अब एक तारीख को अगली बैठक होने वाली है, संगठन में बदलाव की तरफ भी इशारा किया जा रहा है, कुछ आप बताएंगे किस तरीके के बदलाव की गुंजाइश है इस वक्त इंडियन नेशनल लोकदल में?
देखिए साकेत जी, आज पी ए सी की मीटिंग थी दिल्ली में, उसमें विभिन्न मुद्दों पर चर्चा हुई, क्या हार के कारणों का भी जायजा लिया और आगे से संगठन को हम किस तरह से और बेहतर बना सकते हैं। और जो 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 ग्राउंड पे हमारी पार्टी के लोग कुछ नाराज़ चल रहे हैं, ये भी निर्णय लिया गया कि भी उनके साथ संपर्क किया जाए, उनसे मिला जाए। जो पार्टी का जो प्रचार प्रसार ग्राउंड लेवल तक होता है, ग्रास रूट लेवल तक होता है, उसको कैसे मजबूत किया जाए, इन सारे अहम मुद्दों पर बातचीत हुई है। और प्रदेश की जो कार्यकारिणी की जो मीटिंग है वो एक तारीख को बुलाई गई है हिसार में, उसमें और विस्तार से चर्चा होगी। उसके बाद नई रणनीति के साथ हम आगे बढ़ेंगे। हमें पूरा भरोसा है पार्टी का, क्योंकि हमारा संगठन पूरा मजबूत है।
कई बातें थी जो शर्मा जी ने भी जिक्र किया, जो जो, जो लोकसभा के चुनाव जिन मुद्दों पर लड़े गए, खासतौर से जिस प्रकार से भावनात्मक तौर पे पुलवामा की घटना के बाद सारा देश एक हवा में बह गया था राष्ट्रवाद की, और उसमें एक स्वाभाविक भी था क्योंकि बार बार हर तीसरे दिन सेना बॉर्डर से सेना की शहादत मिलती थी और देश में सारे देश में आक्रोश था कि भाई वन फॉर ऑल ये सेटल होना चाहिए।
नहीं ठीक है सतबीर सैनी साहब, ए, एक बात बताइए। सतबीर सैनी साहब एक बात बताइए, आप ये कह रहे हैं कि भावनात्मक एक लहर थी, तो कहीं सतबीर सैनी का वोट भी तो बीजेपी को नहीं चला गया?
हाँ जी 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 नहीं, देखो अब पॉइंट पता क्या होता है, हर पार्टी अब अपनी जो अपील करती है
नहीं नहीं, आ, आप भी हिंदुस्तानी हैं, आप भी भावनाओं में कहीं बह करके आप अपनी पार्टी को छोड़ करके कहीं आप भी तो कमल के बटन को नहीं दबाते लग रहे।
नहीं, मेरा मेरा वोट इंडियन मेरा वोट मेरा वोट इंडियन नेशनल लोकदल को गया है, किसी तरह की कोई दिक्कत नहीं है।
मतलब आप ये कह रहे हैं कि आप भावना में नहीं बहे,
नहीं देखिए, मैं तो हम, जब हम बात करते हैं इस प्रकार के, देखिए
हम बुद्धि बुद्धिजीवी आदमी
मतलब
देखिए जब हम
हैं, बुद्धिजीवी आदमी भावना
आप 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 खुद को
ये बात
में नहीं बहता।
बुद्धिजीवी समझ रहे हैं और मतदाताओं को बेवकूफ समझ रहे हैं।
करते हैं, जब ये बात करते हैं, देखिए नहीं देखिए
आप बुद्धिजीवी हैं, मतदाता बेवकूफ है, वो बह
नहीं
नहीं नहीं मैं ऐसा नहीं कहा,
जाता है, आप चूंकि
मतदाता बेवकूफ बे,
मैं देखिए
बुद्धिजीवी है तो आप नहीं बहते।
नहीं बेवकूफ बेवकूफ की क्या आप आप, आप एक एंकर होकर के आप इस तरह की बात कैसे करते हैं सर जी?
नहीं ऐसा नहीं कहा मैंने मैंने ऐसा नहीं कहा, मैंने ऐसा नहीं कहा,
नहीं, बाल मुकुंद शर्मा जी आप कह रहे हैं कि आप बुद्धिजीवी हैं,
आप एक एंकर होकर इस तरह की बात कैसे कर सकते हैं? क्या मैं
मैंने ऐसा नहीं कहा,
आ, आप खुद को बुद्धिजीवी कह रहे हैं, तो जो लहर में बह गया वो बुद्धिजीवी नहीं है।
बुद्धिमान नहीं कह सकता अपने आप को? मैं क्या बुद्धिमान नहीं कह सकता क्या अपने आप को? आप एक एंकर होकर गलत बात करते हैं।
आप लहर में नहीं बहे भावना के, तो आप बुद्धिजीवी हो गए।
बिल्कुल हम मैं बुद्धिमान हूं, बुद्धिजीवी नहीं है, नहीं है, नहीं होगा,
नहीं
हाँ, तो मत, मतदाता बेवकूफ है,
नहीं होगा वो बुद्धिजीवी जो भावना में बह गया,
देखिए देखिए ये
मतदाता बेवकूफ है, वो लहर में बह जाता है, भावनात्मक लहर में।
जो राम जो भगवान का नाम लेकर के बह गया, नहीं होगा बुद्धिजीवी।
देखिए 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 साकेत जी,
मैं तो मैं तो बुद्धिजीवी हूं, मैं खुद बुद्धिजीवी, मैं किसी को बेवकूफ नहीं बना रहा, मैं बुद्धिजीवी हूं।
मैं साकेत जी एक बात कह रहा हूं, मैं साकेत जी एक बात कह रहा हूं,
हम भावना में बहने वाले आदमी नहीं है, हम नीति निर्माण करने वाले लोग हैं।
और एक सौ तीस करोड़ की आबादी जो है
देखिए साकेत जी
हम किसी को बेवकूफ बेवकूफ समझते हो आप?
वो भावना में बहने वाले लोग हैं।
सा, साकेत जी नहीं, साकेत जी बात को समझने की बात है, आप आप जो मर्जी कहें, मैंने नहीं कहा।
बेवकूफ समझते हैं ये जो लोग मीडिया पर बैठ के मोल भाव करते हैं चीजों का, बात को समझिए आप। आप प्रवक्ताओं को इस तरह से नहीं कह सकते।
देखिए मैंने ये कहा था, साकेत जी मेरी बात सुन लीजिए, मेरी बात को पूरी तरह सुनिए, उसका संदर्भ ठीक से लीजिए। मैंने कहा था भावनात्मक मुद्दा था ये, भावनात्मक जो मुद्दा होता है तो उसमें निर्णय जो होता है जनता का, जनता का निर्णय फाइनल है, उसमें कोई ऐसी बात नहीं। और और इन परिस्थितियों में जो भी निर्णय हुआ है जनता का हम उसका सम्मान करते हैं। लेकिन मेरा कहने का मुद्दा यह था कि जिस प्रकार का राष्ट्रीयवाद का मतलब प्रचार प्रसार हुआ और एक एक ये थी परिस्थितियां थी प्रदेश देश में कई महीनों से ऐसी बात चल रही थी, पुलवामा की घटना के बाद बहुत डिस्चार्ज था, इमोशनली हर आदमी डिस्चार्ज था देश का। लेकिन जो वो जो भी स्ट्राइक हुआ, वो एयर स्ट्राइक हुई, जो भी हुआ, उसके बाद लोगों को लगा कि भाई शायद इस प्रकार की ये जो चीज है। और एक तीन सौ सत्तर की जो बात कही, कांग्रेस ने ये कह दिया हम तीन सौ सत्तर नहीं हटाएंगे और भाजपा ने ये कहा हम तीन सौ सत्तर हटाएंगे। अब ठीक है, इन्होंने वायदा किया है, वायदा तो पिछली बार भी था इनका, हटाइए, अब अगर करना आगे बढ़ना है तो उसको करिए आगे। शायद लोगों को ये लगता था ये ये एक बार पाकिस्तान के साथ जो बार बार जो चीज आ रही है, एक बार पूरा बहुमत दें, पूरा बहुमत दें, पूरा बहुमत दें ताकि वन फोर ऑल ठीक हो जाए।
ठीक है, ये ये तो मसला है जो अभी बीजेपी शपथ ग्रहण हो जाए, उसके बाद सरकार का मंत्रिमंडल बन जाए, उसके बाद देखेंगे कि सरकार किस तरीके से अपने मैनिफेस्टो को अमली जामा पहनाती है।
हाँ बिल्कुल बिल्कुल, देश की जनता ने जनादेश दिया है तो उसको करें।
मैं आम आदमी पार्टी के प्रवक्ता धर्मेंद्र हिंदुस्तानी साहब हमारे साथ हैं। सतबीर सैनी साहब एक सेकंड, धर्मेंद्र जी से एक सवाल ले लें। धर्मेंद्र जी, ये गठबंधन कायम रहेगा आपका जे जे पी के साथ?
नहीं, गठबंधन बिल्कुल मजबूत है हमारा और बिल्कुल कायम रहेगा।
विधानसभा में इस गठबंधन के साथ उतरेंगे?
बिल्कुल गठबंधन के साथ उतरेंगे और मजबूती के साथ लड़ेंगे और मजबूती के साथ ही जीत के आएंगे जनता।
अगर जे जे पी ने कहा कि बहुत हुआ, राम राम करते हैं अब,
राम राम करते हैं।
अगर जे जे पी ने कह दिया कि जी बहुत हो गया, अब आपके साथ रहने से हमें नुकसान ही है, आप दिल्ली तो बचा नहीं पाए जहां आपकी सरकार है,
नहीं, ऐसा नहीं है। वो जो लोकसभा का चुनाव था वो अभी ये सतवीर सैनी जी और बालमुकुंद जी ने जो बताया कि वो भावनात्मक मुद्दे थे, राष्ट्र के मुद्दे थे।
तो फिर आप राहुल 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 गांधी के साथ आप आप तो राहुल गांधी के साथ जाना चाह रहे थे, आप तो दिल्ली में आप दिल्ली में तो आप दिल्ली में तो तड़प रहे थे, आप दिल्ली में तड़प रहे थे कि कांग्रेस से गठबंधन हो जाए किसी तरीके से।
राष्ट्र के मुद्दों पर अगर एक हुआ राष्ट्र, राष्ट्र के मुद्दे पे अगर राष्ट्र के मुद्दे पे अगर देश एक होता है तो वो बहुत अच्छी बात है। और मोदी जी आ गए, बहुत चलो जनता ने नहीं, ऐसी कोई तड़पने वाली बात नहीं है।
अरे
केजरी केजरीवाल तो कितनी बार खुल के सामने आ गए।
कहा था हमने उनसे कि आप गठबंधन आप गठबंधन कर लीजिए कर
ट्वीट किया था,
केजरी
लीजिए। हमें लग रहा
ट्वीट
हाँ, तो इसको
था कि
किया था।
तड़प इसको तड़प ही कहते हैं।
हम सातों सीट ले लेंगे गठबंधन के साथ में।
ठीक है, क्या कैमरे में देख के बोल लीजिए, कैमरे में देख के बोल लीजिए ताकि देश भी देखे कि धर्मेंद्र जी ये कह रहे हैं कि तड़प नहीं थी, लेकिन पूरा हिंदुस्तान देख चुका है कि किस तरीके से केजरीवाल चाह रहे थे किसी तरीके से गलबैया हो जाए कांग्रेस के साथ ताकि कुछ सीटें तो बच जाएं।
हाँ, कुछ सीटों का हमारा मानना था कि अगर हमारे जो एमपीज हैं जो चुन के जाएंगे विधानसभा लोकसभा उसमें संसद में, वो आवाज़ उठा पाएंगे हमारी, क्योंकि जिस तरह का माहौल इन्होंने क्रिएट कर रखा था उस तरह के माहौल में लग रहा था सभी को कि हाँ इसी तरह की सरकार ये बीजेपी हावी हो रही है लोगों की समझ पे और सोच पे।
मतलब बिना गठबंधन के आपको तय पक्का पता था कि भाई गठबंधन अगर नहीं किया तो सात की सातों सीटें जो हैं वो चली जाएंगी हमारी,
हाँ, इंटरनल सर्वे में जैसा सामने आया उस हिसाब से हम अपनी सीट,
यानी कि आप मानते हैं अकेले आप लड़ने के काबिल नहीं थे,
हाँ अकेले हम उस टाइम पे काबिल थे पहले, पर जिस हिसाब से जैसे जैसे टाइम लोकसभा की तरफ इलेक्शन की तरफ जाता गया उस टाइम उसी हिसाब से लोगों का जैसी सोच समझ बनती चली गई, जैसा जैसा मैंडेट पब्लिक की तरफ से हमारे पास आता गया उस हिसाब से हमने सोचा कि गठबंधन जरूरी है, लोगों का मत था कि गठबंधन होना चाहिए। अब कांग्रेस नहीं मानी तो नहीं मानी, इसमें हम क्या कर सकते हैं।
मतलब जीत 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 के लिए कुछ भी करेंगे ना, जीत के लिए कुछ भी करेंगे आप, आप जीत के लिए कुछ भी करेंगे, आप जीत के लिए कुछ भी करेंगे।
इसका इसका खामियाजा गठबंधन इसका खामियाजा कांग्रेस ने भी उठाया है। नहीं जी, सिर्फ बात जीत की नहीं है, बात बात सिर्फ जीत की नहीं है, बात है कि अपनी आवाज को संसद में उठाने की।
जिस कांग्रेस का विरोध करके आपका जन्म हुआ, जिस कांग्रेस विरोध जिस कांग्रेस विरोध को लेकर के आपका जन्म हुआ, आप उसी के साथ जाने को तैयार हो गए।
सा, साकेत जी, आप बात आप बात आप मेरी बात सुनिए, बात सिर्फ जीत की नहीं है, बात है कि जो मूलभूत जरूरतें हैं लोगों की, जो सांसद अब बीजेपी के पहले भी नहीं उठा पाए थे, वो बातें हमारी संसद में पहुंचे।
आप इसी कांग्रेस विरोध को लेकर के जन्म हुआ आपका, आपका जन्म हुआ कांग्रेस के विरोध के लिए। उस समय कांग्रेस की ही सत्ता थी, कांग्रेस को हटाने के लिए आम आदमी पार्टी का जन्म हुआ। और ऐसा क्या हो गया कि इस चुनाव से पहले आम आदमी पार्टी को वही कांग्रेस अच्छी लगने लग गई और आप खुद चाहने, उधर से ऑफर नहीं आ रहा था, आपकी तरफ से बार बार ऑफर जा रहा था।
अब देखिए, जब दो हज़ार चौदह में जब दो हज़ार चौदह में नहीं देखिए, राजनीति तो सीखनी पड़ेगी, ये वक्त वक्त की मांग है, राजनीति सीखनी पड़ेगी।
मतलब राजनीति सीख गए हैं अब आप लोग, आप लोग अब राजनीति सीख गए हैं। केजरीवाल अब राजनीति सीख गए हैं, सीख गए हैं कि ना जिस राजनीति की गंदगी को दूर करने के लिए आप लोग आए थे और अब खुद उसी गंदगी में आप लोग भी लोटपोट हो रहे हैं।
हमारी नीयत साफ है, हमारी नीयत साफ है, हमारी नीयत बीजेपी की तरह नहीं है कि भावनात्मक मुद्दों पर चुनाव लड़ा जाए और देश को गुमराह करके।
ठीक है, अरे आप अपना मुद्दा तैयार कर देते साहब, आप अपना मुद्दा तैयार कर देते, आप अपना मुद्दा तैयार करते, आपके मुद्दे पर नहीं आए ना मतदाता।
हमारा मुद्दा तैयार था, हमारा सात सीटों पर हम लड़ रहे थे, सात सीटों पर लड़ रहे थे, हमारा पूर्ण हमारा पूर्ण की मांग थी हमारी, हमारा हमारा मुद्दा था पूर्ण राज्य, हमारा मुद्दा था पूर्ण राज्य और देश।
आपके मुद्दे पर मतदाता नहीं आए, आपकी हार हो गई, आपकी हार हो गई कि बीजेपी ने एक राष्ट्रवाद का मुद्दा छेड़ा और उस राष्ट्रवाद के मुद्दे पर वो जीत गए, आपकी हार हो गई।
आप साकेत जी, हमारा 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 मुद्दा था पूर्ण राज्य और राज्य से बड़ा देश होता है। लोगों ने देश के लिए वोट किया, देश का उन लोगों का हम सम्मान करते हैं।
आप पंजाब पं, दो हज़ार चौदह में पंजाब की हालत देख लीजिए और दो हज़ार उन्नीस में पंजाब की हालत देख लीजिए, HARYANA की हालत देख लीजिए।
कोई इसमें
कहीं तो ठहरिए साहब, कहीं तो अपनी जमीन मजबूत कीजिए, वरना विधानसभा में दिल्ली में भी साफ हो जाएंगे आप।
हमारी जमीन मजबूत है। और विधानसभा दिल्ली की बात अगर आप करते हैं तो दिल्ली में तो हम दोबारा, हमें कोई जनता का मैंडेट है, हम घर घर जा रहे हैं और लोगों से पूछ भी रहे हैं।
ना ना, शुरुआती दौर में, शुरुआत में आपका मैंडेट तो मोदी को भी नहीं ला रहा था।
दिल्ली में तो केजरीवाल ही आएगा।
शुरुआत में तो आप ये भी कह रहे थे कि मोदी नहीं आएगा।
नहीं, शुरुआती जो शुरुआती दौर था, जब तक ये पुलवामा हमला नहीं हुआ था उससे पहले तो हमारी सातों सीटें आ रही थी।
हाँ, तो अभी भी कौन सा विधान अभी अभी भी कौन सा दिल्ली का विधानसभा शुरू हो गया है?
आपने सर्वे में भी देखा होगा अपने में का, अभी बेशक टाइम है।
अभी भी तो काफी टाइम है। तो अभी आपका मैंडेट कह रहा है कि आप आ रहे हैं, कुछ दिन बाद आप कहेंगे कांग्रेस के साथ भाई गठबंधन कर लो, नहीं तो बीजेपी फिर आ जाएगी।
देखिए अमित शाह अमित शाह जी कहते हैं कि हम दो हज़ार चौबीस की लड़ाई अभी से शुरू कर रहे हैं, तो हमारे तो अभी चुनाव थोड़ी सी दूर है दिल्ली के, तो हम अपने विधानसभा के चुनाव अभी से शुरू करने में क्या परेशानी है?
वो तो दो बीजेपी बीजेपी जब दो हज़ार बाईस की बात करती थी तब भी हम उनसे सवाल करते थे कि मैंडेट तो आपको दो हज़ार उन्नीस का मिला है, आप दो हज़ार बाईस की बात क्यों करते हैं?
नहीं, आप अमित शाह जी की आप अमित शाह जी की वीडियो देखिए जो उनकी,
नहीं, मैं मैं तब की बात कर रहा हूं जब किसानों की आय, एक सेकंड एक सेकंड जब किसानों किसानों की आय दो हज़ार बाईस में डबल करने की बात की जा रही थी कि दोगुनी हो जाएगी, तब भी हम ये कहते थे और प्रधानमंत्री तक भी ये सवाल उठाते थे हम लोग कि आखिर आपको मैंडेट दो हज़ार उन्नीस तक मिला है तो आप दो हज़ार बाईस की बात क्यों करते हैं।
हम तो अभी की बात कर रहे हैं, उन्नीस की उन्नीस उसमें क्यों जा रहे हैं दो हज़ार चौदह में आप?
खैर वंदना पोपली जी, सवाल अब आपसे ये है कि अब दस की दस सीटें आप लोगों की झोली में आ गई, इसलिए एक तरह से ड्राइविंग सीट पर आप लोग आ गए हैं, लेकिन कुछ विधानसभा क्षेत्र ऐसे भी रहे हैं, उन्यासी तो आपके खाते में हैं, लेकिन वो ग्यारह क्यों नहीं है? कहां कभी रह रही है? प्रचंड बहुमत मिल गया, लहर पूरी तरीके से है, लेकिन वो ग्यारह क्यों नहीं है?
देखिए, सबसे पहले तो मुझे लगता है आपके प्रश्न में ही जवाब मिल गया कि जिस तरह से बार बार इनेलो के प्रवक्ता और कांग्रेस के प्रवक्ता कह रहे थे कि छदम राष्ट्रवाद की बात कर रहे थे, मुझे बड़ी हैरानी की बात है कि जब कांग्रेस के प्रवक्ता कहते हैं छदम राष्ट्रवाद का वातावरण बनाया गया, आपने भी तो वातावरण बनाया था ई वी एम का, वो तो कामयाब नहीं हुआ। लेकिन एक चीज़ ये बता दीजिए, प्रियंका गांधी वाड्रा जब कहती हैं कि शहीद का बेटा प्रधानमंत्री बनेगा, तब आप कौन से भावनात्मक मुद्दे को उठाते हैं, उसका जवाब मुझे जरूर दीजिएगा। बार बार सेना पे प्रश्न उठाना, सेना की बहादुरी पर प्रश्न उठाना, सेना के शौर्य पर प्रश्न उठाना, ये लगातार विपक्षी दलों ने ये काम किया है। लेकिन इनका एक मुद्दा था किसी तरह से माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी को रोक दिया जाए, वो दोबारा से सत्ता पे ना आ सके, ताकि जो राष्ट्र एक विकास की तरफ चल पड़ा वो कहीं ना कहीं रुक जाए। मैं आपको बताना चाहूंगी, मैं मैं आपके बीच में नहीं बोली, मैं आपके बीच में नहीं बोली।
तो वंदना जी से पूछेंगे कौन से विकास की बात कर रही है, किस विकास की बात कर रही है?
अजी आपने विकास तो आप बताइए आपका विकास क्या है कि जिस कांग्रेस से आप लड़ते जिस कांग्रेस के से आप लड़ते रहे,
नहीं, आप किस कौन से विकास की बात कर रही है? उसी विकास के मुद्दे पे आपने चुनाव क्यों नहीं लड़ा? आप क्यों सेना की बातें करते रहे? आप क्यों आप क्यों सेना की बातों पे, आप सेना की, आप आपने ये क्यों कहा कि सेना की शहादत को हमारे कोई खोखले नहीं हमारे सब।
आप मेरी बात पूरी होने देंगे? मेरी बात पूरी होने देंगे? आपके अपने शब्द तो खोखले हैं, आपके अपने शब्द तो खोखले हैं, आप अपनी बात का जवाब नहीं दे पाए। एक बार आप कहते हैं कि हम कांग्रेस के साथ नहीं जा रहे थे, जबकि केजरीवाल जी ट्वीट लिखकर बोलते रहे कि मोदी जी को हराना तो कांग्रेस के साथ, कांग्रेस को साथ में आना पड़ेगा। भ्रष्टाचार के मुद्दे पे कांग्रेस को घेरने वाले कांग्रेस के साथ जाने को तैयार हो जाते हैं, और अभी आप यहाँ पर बैठ के कह रहे हैं हम राजनीति सीख गए, और मेरे पे आप प्रश्न उठा रहे हैं। मेरी बात सुनिए पूरी, उसके बाद जवाब दीजिएगा। मैं आपको एक और बात बताना चाहूंगी साकेत, कि एक ऐसी चीज जो मुझे नहीं पता थी, आ, मैं एक जो आर्मी पर्सन है उनसे मिली और मैंने उनसे पूछा कि आपको क्या डिफरेंस लगता है पहले और मोदी सरकार के बीच में, तो उन्होंने मुझे बताया कि जो सियाचिन में जो आ, सेना तैनात है वहाँ पे जितने भी जवान हैं उनको एक शूज़ जो अभी मिला है तकरीबन बीस हज़ार का शूज़ है, जिससे उनके पैर गलते नहीं है। पहले क्या होता था, वही तीन सौ रुपये का जूता उनको दिया जाता था, पैर गल जाते थे, उंगलियां काटनी पड़ती थी, उसके बाद उनको घर बिठा दिया जाता था। स्नो स्कूटर जो कि कितने सालों से इंडिया में आया हुआ था टूरिस्ट प्लेसेस पर, अब वो सियाचिन में दिया गया है वहाँ के जवानों को, ताकि वो एक जगह से दूसरी जगह पर जा सके। तो ये जो चेंजेस हैं, सेना का शौर्य पे आप प्रश्न उठाते हैं, मोदी जी ने जो यहाँ पर स्टेप लिए उस पर प्रश्न उठाते हैं, ई वी एम पर आप प्रश्न उठाते हैं, पर आप ये भूल जाते हैं कि जो जनता उसको सब कुछ दिख रहा है। जनता को मालूम है कि अगर देश और प्रदेश में कहीं पर सरकार बना सकते हैं तो मोदी जी बना चुके हैं, अब मनोहर लाल खट्टर जी दोबारा से बनाने वाले हैं।
बालमुकुंद शर्मा साहब, क्या जो सबूत मांगने वाला एक दौर चला था बालाकोट एयर स्ट्राइक को लेकर के, क्या वो ऐसे पहलू रहे जो आप लोगों के खिलाफ चले गए?
जी साकेत जी, मैं मैं पहले भी कह चुका हूं, लेकिन उससे पहले मैं एक बात पे आना चाहूंगा। जिस तरीके से मुद्दों की बात की थी आपने, बीच में आप मेरी वो बात अधूरी रह गई थी। भारतीय जनता पार्टी ने दो करोड़ रोजगार देने की बात की थी, भारतीय वो रोजगार नहीं दे पाए। उसके बाद रोजगार के जो रोजगार के जो आंकड़े जारी करने वाली सरकारी संस्था है उसको बंद कर दिया गया। और हमारे देश में, हिंदुस्तान में, पूरे विश्व में महिला सुरक्षा में हमारा देश एक नंबर पे आया, ये सरकारी आंकड़े हैं डब्ल्यू एच ओ भाई यू एन ओ के। क्या हमारे देश में महिला सुरक्षा में पाकिस्तान से भी बदतर हाल है हमारे, ये ये तो ऑन रिकॉर्ड है। भूखमरी का जो इंडेक्स है वो दो हज़ार चौदह के बाद सबसे ज़्यादा बढ़िया है। ये आप चीज़, ये तो मुद्दों पर मैं लेकर आता, हाँ मैं अब भी कहता हूँ आपको, मैं जुम्मेवार प्रवक्ता के नाते ये कहता हूँ, छद्म राष्ट्रवाद का जो मैंने शब्द प्रयोग किया है, बिल्कुल आप ठीक कह रहे हो साकेत जी, ये भारतीय प्रजातंत्र की खूबी है कि आप सवाल जवाब करेंगे, लेकिन इस सरकार ने पिछले दो हज़ार चौदह के बाद ऐसा व्यवस्था कर दिया, अगर आप सवाल जवाब करते हैं तो आपको यह कह दिया जाता आप पाकिस्तान चले जाइए। देश की मौजूदा समस्याओं के बारे में कहता है ये पंडित जवाहरलाल नेहरू जी की दी समस्या है। देखिए श्रीमान, मैं ये कहना चाहता हूं, आज भारत वर्ष जिस समय खड़ा है, क्या वो दो हज़ार चौदह के बाद भारत बना है? आप सुनिए, जब हमारा देश आजाद हुआ था उसके बाद देश में बांध बने हैं, आई I T बनी है, आई I am बने हैं, नौ नौ बहुत बड़ी नवरत्न कंपनियां स्थापित हुई हैं, देश में बड़े बड़े पावर प्रोजेक्ट लगे हैं, एम्स बने हैं, देश में रेलवे नेटवर्क खड़ा हुआ है, इसरो की स्थापना, सुनिए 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 साकेत जी, टाइम दीजिए, इसरो की स्थापना हुई है, भाभा परमाणु अनुसंधान केंद्र।
बालमुकुंद शर्मा साहब, बालमुकुंद शर्मा साहब, मुझे एक छोटे से ब्रेक ले जाना है, एक ब्रेक ले मुझे जाना है, लेकिन ब्रेक पे जाने से पहले मैं ये कहना चाहता हूं आपसे कि आपके मुद्दे जायज, आपके मुद्दे जायज। आपने कहा कि दो हज़ार दो करोड़ नौकरी की बात हुई थी, वो नौकरी नहीं मिल पाई। आपने रोजगार की बात कही, आपने जो तमाम जो वादे बीजेपी की सरकार की तरफ से किए गए थे, जो जिनको आप कह रहे हैं कि पूरे नहीं हुए, परिणाम क्या है साहब? जनता ने क्लियर मैंडेट दे दिया एक बार फिर से। अब फिर से पांच साल है, वादे वो फिर से करेंगे, उन वादों को कितना वो पूरा करते हैं, फिर से ये सवाल उठेंगे। छोटा सा ब्रेक, ब्रेक के बाद इसी मसले को आगे बढ़ाएंगे। ब्रेक के बाद स्वागत है आप सबका। लगातार हम इस बात पर चर्चा कर रहे हैं कि तेईस मई को देश की जनता ने अपना क्लियर मैंडेट बीजेपी को दे दिया है। अब विधानसभा, HARYANA के विधानसभा की बारी है और HARYANA के विधानसभा में मैंडेट किसे मिलेगा, ये बड़ा सवाल अपने आप में है। सभी खास मेहमान हमारे साथ लगातार जुड़े हुए हैं। रिजल्ट के बाद से लगातार राहुल गांधी को लेकर भी चर्चाएं चल रही। बालमुकुंद शर्मा साहब के इस्तीफा देंगे, कबूल होगा नहीं होगा, उन्होंने ये भी कह दिया कि विकल्प ढूंढ लीजिए मेरा, प्रियंका गांधी भी मेरा विकल्प नहीं है। अब शीला दीक्षित कहते हैं कि उनको हटने की कोई ज़रूरत नहीं है, हम लोग विकल्प ढूंढ ही नहीं रहे। तो ये जो टॉप लेवल पर ये जो पशुपेश की एक स्थिति है बालमुकुंद शर्मा साहब, ये क्लियर हो गया या अभी भी चल ही रहा है कि राहुल बाबा मान गए?
नहीं, एक तो राहुल गांधी जी है, उनका नाम बाबा नहीं है, बाबा तो ये मोदी बाबा होगा, ये और बाबे बहुत हैं इनके, हमारे यहाँ बाबा कोई नहीं है, हमारे यहाँ राहुल जी हैं, राहुल गांधी जी हैं।
ठीक है, जरा उन्हीं का बता दीजिए, राहुल गांधी माने कि नहीं?
बाबे तो ये है ना जो आ, मन, म, हाँ, राहुल गांधी जी ने देखिए बड़ी अच्छी चीज़ कही है कांग्रेस में, मानने ना मानने वाली तो मैं भी नहीं कह सकता क्योंकि वो चीज़ ऑफिशियल मीडिया में आएगी। राहुल गांधी जी ने ये कहा है कि मैं सरकार संसद में, लोकसभा में नेता प्रतिपक्ष के तौर पर मैं अपनी भूमिका निभाऊंगा और पार्टी अध्यक्ष कोई भी हो सकता है। ये बिल्कुल ये ये उन्होंने के अपने पर भी कही और बल्कि और स्टेट में भी कही है, जैसे सचिन पायलट जी को कहा है कि आप या तो डिप्टी चीफ मिनिस्टर रहेंगे या प्रदेश अध्यक्ष रहेंगे। ये अच्छी परंपरा है, ये कांग्रेस करेगी शुरुआत। काफ़ी चीज़ें अंदर मंथन चला हुआ कांग्रेस का, और मैं ये बताऊं आपको कि राहुल जी मानेंगे भी नहीं इस बात पे, और कहीं ना कहीं चलो समय लग सकता है दो महीने तीन महीने, एक व्यवस्था ऐसी की जाएगी कि वे राहुल जी लोकसभा में सरकार से वो मुकाबला करेंगे, अपनी बात रखेंगे, हम देश की जनता की बात रखेंगे।
अच्छा बालमुकुंद शर्मा साहब, ये बताइए कि HARYANA में संगठन का कमजोर होना, जिला अध्यक्षों की नियुक्ति ना हो पाना, प्रदेश अध्यक्ष के हाथ में बहुत सारी ताकत ना हो पाना, ये कुछ ऐसे चुनिंदा मसले रहे जिसकी वजह से, क्योंकि कई बूथ ऐसे थे जहां पर आपके एजेंट तक वहां पर मौजूद नहीं थे।
साकेत जी, मैं बिल्कुल आपको दिलो दिमाग से दोनों चीज़ों से ये बता रहा हूँ कि कुछ भी कमियां नहीं थी, केवल छद्म राष्ट्रवाद क्या है। आप इसको माने, आप मेरी बात को विश्वास करें। आप भी, आप इतने इतने समय से हम भी आपके पास T V media पर आते हैं, दूसरे टीवी चैनलों पर भी जाते हैं और काफ़ी।
Captain captain Ajay Yadav captain Ajay Yadav जब कैप्टन अजय यादव का स्टेटमेंट है बालमुकुंद शर्मा जी, वो ये कह रहे हैं कि कई बूथ तो ऐसे थे जहां पर कांग्रेस का एजेंट ही नहीं था।
हम्म
कुमारी सैलजा का स्टेटमेंट सामने आ गया, उन्होंने कहा कि बहुत सारी वजह हैं जिन पर चिंतन और मंथन करने की ज़रूरत है। आप कह रहे हैं कोई वजह नहीं है।
अच्छा, आप एक बात बताइए, आप आपसे मैं जवाब सवाल जवाब कर लेता हूं एक बार है। ये कैप्टन अभिमन्यु वित्त मंत्री हैं HARYANA के, नारनौंद से विधायक बने हुए हैं, वहां से बीजेपी का कैंडिडेट हार जाता है। ओम प्रकाश धनखड़ जी कृषि मंत्री देश के, वहां से बीजेपी के कैंडिडेट हार जाते हैं। उसका कारण बताइए आप। जो इन्होंने जाति बाती का जहर पैदा किया, जो खाई खोदी है, उसमें खुद गिरेंगे।
ये अगर आपने अगर आपने मेरा सवाल सुना हो बालमुकुंद शर्मा साहब, बालमुकुंद शर्मा साहब अगर आप डिबेट को ठीक तरह से सुनते तो मेरा पहला सवाल वंदना पोपली जी से यही था कि उन्यासी पर आप जीते, ग्यारह पर क्यों हार गए?
हाँ जी,
ये सवाल मैंने किया। खैर, लेकिन मैं ये पूछना चाह रहा हूं, आप कह रहे हैं कि सिर्फ और सिर्फ छद्म जो राष्ट्रवाद है, छद्म राष्ट्रवाद जीत गया।
हाँ
कुमारी सैलजा कुछ और कह रही हैं कि बहुत सारे रीजन हैं, उन पर विस्तार से चर्चा करना पड़ेगा, समझना होगा। आपके लिए तो सिर्फ एक रीजन है। कुमारी सैलजा, मेरे ख्याल से आप भी उनको नेता मानते होंगे, आपकी उम्मीदवार भी रही, राज्यसभा से सांसद भी रही, दलित समुदाय का सबसे बड़ा चेहरा HARYANA में वही है, सोनिया गांधी के सबसे ज्यादा करीबी वही है, तो कम से कम उनकी बात का तो लिहाज रखिए कि बहुत सारे मुद्दे हैं इस हार के।
देखिए, नहीं नहीं नहीं, बिल्कुल नहीं, ना कोई दलित चेहरा, वो पार्टी का नेतृत्व अशोक तंवर जी कर रहे हैं और अशोक तंवर ही लीड कर रहे हैं। आज के डेट में अशोक तंवर पार्टी के सर्वे सर्वा हैं, बाकी सभी पार्टी के कार्यकर्ता हैं। एक बात तो ये सुन लीजिए आप, चाहे वो कुमारी शैलजा हो, कैप्टन अजय सिंह हो, कोई भी हो, वो लोग पार्टी में कार्यकर्ता की अच्छी अच्छी, अगर वो मीडिया से मीडिया में आकर के कोई बात कहते हैं वो बिल्कुल उनकी गलत बात है। पार्टी प्लेटफॉर्म पर बात रखिए और रखनी चाहिए उनको। अगर वो पार्टी प्लेटफॉर्म पर नहीं रखते, अपने आप को बहुत बड़े नेता समझते, तो फिर उनको मुंह की खानी पड़ेगी। कोई भी हो, पार्टी प्लेटफॉर्म पर जाकर के दिल्ली में जहां मीटिंग होगी वहीं बात रखी जाती है। पार्टी प्लेटफॉर्म से बाहर रख करके इन ऐसे लोगों ने ही पार्टी का नुकसान किया। चाहे मैं पार्टी प्लेटफॉर्म पर पार्टी के प्रवक्ता के तौर पर यहाँ बैठा हूं तो मैं पार्टी की बात कह सकता हूं, ऐसे कोई कैसे कह सकता, चाहे कुमारी शैलजा हो चाहे कैप्टन अजय सिंह हो, उनको पार्टी प्लेटफॉर्म पर बात करनी पड़ेगी। पार्टी प्लेटफॉर्म पर बाहर जाकर के बात कहते हैं तो वो गलत बात है उनकी, वो बिल्कुल झूठ बोलते हैं जो लोग ऐसी बात करते हैं।
ये फिर ये तो अनुशासनहीनता है उनकी,
हाँ, अनुशासनहीनता है उनकी बिल्कुल। इसी ऐसे लोगों की वजह से पार्टी को नुकसान भी हुआ है, मैं मानता हूं, लेकिन एक्चुअल में जो नुकसान है पार्टी को छद्म राष्ट्रवाद की वजह से आज इसमें हुआ है।
तो फिर तो फिर तो कार्रवाई होनी चाहिए, फिर तो कार्रवाई होनी चाहिए,
लेकिन जो लोग बाहर, हाँ जी, अब वो देखेंगे, कार्रवाई करेंगे, वो तो रा, राहुल जी को बताएंगे हम जाकर के।
कार्रवाई होनी चाहिए।
और राहुल जी को सारी रिपोर्ट देंगे हम, बाहर नहीं बोल सकता कोई कांग्रेस में।
मैं कुछ कहना
जी वंदना पोपली जी कुछ काउंटर करना चाह रही हैं यहाँ
पार्टी प्लेटफॉर्म पर बात रखनी
चाहूँगा।
पर।
पड़ेगी इन लोगों को।
बालमुकुंद जी, बालमुकुंद जी अभी यहाँ पर हम बात कर रहे थे कैप्टन अजय यादव की। अपने आप को सी एम कैंडिडेट बार बार दिखाते हैं, जो पूरे HARYANA में उनकी एक फॉलोइंग होनी चाहिए थी।
नहीं नहीं, कोई कोई मेरी बात सुनिए वंदना पोपली जी, कोई सी एम कैंडिडेट नहीं, नहीं कोई सी एम कैंडिडेट नहीं है वो।
मैं मैं सुन लीजिए एक मिनट, सुन लीजिए सुन लीजिए। वो अपने आप को बताते थे ना, वो अपने आप को बताते थे। आप स्टेटमेंट सुन लीजिए, उनकी स्टेटमेंट सुन लीजिए।
कैप्टन अजय सिंह यादव कोई सी एम कैंडिडेट नहीं है वो तो पता नहीं कौन बता, ये तो आप भी बता दो अपने आप को, अपने आप को तो वंदना पोपली भी बता देंगी, बालमुकुंद शर्मा भी बता देगा, कौन पूछता है ऐसे अपने आप बताने से।
वो आप मैं मैं जो धरती पे आऊंगी वही तो बताऊंगी, मैं जो धरती पे आऊंगी वही बताऊंगी ना, हवा में तो कोई ऐसा महल नहीं बनाऊंगी ना।
वो कैप्टन, हाँ
वो अपने आप को सी एम का कैंडिडेट बना बताते हैं और वो कह रहे हैं कि बूथ पे एजेंट कांग्रेस ने नहीं दिए।
नहीं नहीं, कैप्टन हवा से वो हवा में कोई बताए उसका नहीं कुछ।
मुझे इतना समझ नहीं आया कि जिनकी रेवाड़ी विधानसभा में इलेक्शन लड़ने की हैसियत नहीं है, जो कि एक म्युनिसिपल काउंसिलर का इलेक्शन हार जाएं, उनको आप सांसद के इलेक्शन में उतार देते हैं और वो कंप्लेंट क्या करते हैं कि बूथ एजेंट नहीं थे जी। अरे इतने बड़े नेता, आपके पास बूथ एजेंट नहीं थे। बूथ एजेंट गुड़गांव, बादशाहपुर, ये जो नौ कॉन्स्टिट्यूएंसीज हैं जिसमें पिछले तीन चार साल से वो लगातार, क्योंकि मैं उसी क्षेत्र से आती हूँ, मुझे मालूम है, पिछले तीन चार साल से लगातार उसमें काम कर रहे हैं, वो बूथ एजेंट ही नहीं बना पाए तो वोट कहाँ से बनाएंगे, लोगों को कहाँ से अपनी तरफ जोड़ेंगे वो? कि ऐसा क्या काम किया होगा उन्होंने कि लोग उनकी तरफ जुड़े। ये एक बड़ा कारण था जो कांग्रेस पार्टी जो अपने आप को कहती है ये सारे बनते हैं कि हम सी एम कैंडिडेट हैं, लेकिन ज़मीनी स्तर पर कुछ भी नहीं था। अभी एक प्रश्न उठ रहा था उन्यासी सीट्स के बारे में, जातिवाद की बात कर रहे थे, प्रचंड बहुमत मिला है उन्यासी पर, आप क्यों हारे उसकी बात नहीं करते, आप ग्यारह सीट्स की बात करते हैं, आप जातिवाद की बात करते हैं। गन्नौर का एक किस्सा बताना चाहूंगी। गन्नौर में एक महिला जो है उसने क्या कहा, जब उससे पूछा गया किसको वोट दोगे एक चैनल के द्वारा, तो बोले यूं तो हुड्डा बटेऊ लागे है लेकिन वोट तो हम मोदी को देंगे। अगर जातिवाद होता तो वहां से क्यों हारते, मुझे ये भी बता दीजिए हुड्डा जी, पूरी जो सीट है वहां से क्यों हारते? तो इसको अपने आप में झांकिए, आपको आत्मचिंतन करने की आवश्यकता है कि ऐसे क्या कारण रहे कि आप हारे, क्यों जनता के सामने आप एक विकास का मुद्दा नहीं ला पाए, क्यों आपने ऐसे पिछले समय में काम नहीं किए। आप कहते हैं कि प्रदेश को चलाया भारतीय जनता पार्टी ने, किसकी ऑडियो लीक हुई थी वो बताने की आवश्यकता नहीं है। सिर्फ एक क्षेत्र में विकास कार्रवाई की थी ना, कार्रवाई की थी इमीडिएटली।
नहीं नहीं, अगर अगर ऑडियो लीक हुई थी तो आपने कार्रवाई क्या कर ली? क्या कार्रवाई की थी? जिन पर जिनकी ऑडियो लीक हुआ वो कहाँ है आज की तारीख में, वो कहाँ है?
केस नहीं चल रहा, आपको मालूम नहीं है?
कि अगर केस चल रहा है तो आपके पास इसका मतलब सबूत सबूत आपके पास नहीं थे, पुख्ता पुख्ता सबूत नहीं थे आपके पास, आपके पास इतने सबूत नहीं थे कि आप उनको प्रोवाइड करा करके
केस चल रहा है ना उन पे, केस चल रहा है ना, केस चल रहा है। देखिए मैं देखिए मेरी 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 बात सुनिए
यही तो बात है बी जे पी की, सबको
उस।
साकेत जी, अब अब आपको अब आपको संजीवनी मिल गई, अब आपको संजीवनी मिल गई।
आरोपी बना देती है, सब सबको दोषी करार दे देती है।
आपके बीच में नहीं बोलती ना, आप भी मत बोलिए।
नहीं नहीं नहीं, सब सब
साकेत ने मेरे से प्रश्न पूछा है, मैं जवाब दे दूं, मैं जवाब दे दूं, मैं जवाब दे दूं।
सब सबको दोषी करार दे देती है, चाहे कोर्ट में में केस चल रहा है या कुछ भी हो,
अरे आप भी शीला दीक्षित की फाइल रखे थे, कहाँ है, कहाँ है?
वो फाइल आज भी रखी है हमारे पास में रखी है उसको आप नहीं जो ए सी बी आप लोगों ने आ, पैरामिलिट्री फोर्स भेज के पैरामिलिट्री फोर्स भेज के आपने जो ए सी बी पे कब्जा कर लिया, आप हमें पावर दीजिए और शीला दीक्षित को चार दिन बाद जेल में लीजिए हमसे।
रखी है ना, रखे रखिए अपने पास, अपने पास रखे रखिए, उसको लेके धरने पे बैठिए, उसके साथ धरने पे बैठिए और उनके साथ जाकर, उनके साथ जाकर, अरे ऐसे बोलने से क्या हो गया, उनके साथ जाके बैठ के धरने पे सरकार बनाइए, आप सरकार बनाने की कवायद करिए।
आप ए सी बी दीजिए ना हमें, आप डरते डरते क्यों हो, आप डरते क्यों हो?
आप उनके साथ, काहे का डर है, किस चीज का डर है?
ए सी बी दीजिए हमें। आप डर ही तो है, ये यही तो डर है, यही तो डर है।
फाइल कहाँ है आपकी? अगर आपकी फाइल, सी एम कौन है ये बताइए ना।
बीजेपी की बीजेपी की आदत है कि दूसरे की थाली में झांकती है, बीजेपी की आदत है दूसरे की थाली में झांकने की।
और आप पहुंच गए, आप पहुंच गए उनके साथ सरकार बनाने के लिए।
आज वहां पहुंच गए जी पश्चिम बंगाल, नहीं जी पांच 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 वो आ गए विधायक, पांच विधायक आ गए हमारी झोली में टी एम सी के आ गए, तुम्हारे पास क्या है?
शीला दीक्षित से आपको इतना ऐतराज है तो सरकार बनाने क्यों पहुंच गए? हाथ क्यों जोड़ रहे थे कि हमारे साथ अगर मोदी को रोकना है, अगर मोदी को रोकना है तो हमारे साथ मिलकर सरकार बनाइए, हमारे साथ इलेक्शन लड़िए।
वो तो टी एम सी के थे। ए सी बी दीजिए आप हमें, हम आपको कार्रवाई करके दिखाते हैं।
आप ये बताइए ना, कार्रवाई, आप सी एम है, बताइए क्यों नहीं करते कार्रवाई?
ए सी बी पे तो आप ए सी बी पे तो आप बैठे हो, जनता को गुमराह करने की जरूरत नहीं है इस तरह से।
कहाँ है फाइल वो बताइए। गुमराह आप करते हैं, सी एम होते धरने पे बैठ जाते हैं।
आप ए सी बी दीजिए हमें, आप आप ए सी बी दीजिए और हमसे कार्रवाई लीजिए।
बस यही, ये ये बहुत अच्छी बात है कि हमें जनता ने मैंडेट दिया है।
दो ए सी बी क्यों नहीं देते?
सड़सठ सीट्स हमारे पास है, लेकिन हमारे हाथ बंधे हुए हैं, हम कुछ नहीं कर सकते, हम सिर्फ चिल्ला सकते हैं, हम धरने पे बैठ सकते हैं, हम हर पंजाब में जाते हैं, सबसे गंदे मोहल्ला क्लिनिक, सबसे गंदे मोहल्ला क्लिनिक।
जिस जितना देखिए सुनिए, जितना जितना आप मोहल्ला क्लिनिक ले लीजिए, आप बिजली के ले लीजिए, आप पानी ले, आप आप मुझे दिखाइए कौन सा गंदा क्लिनिक।
चलिए चलिए मैं आपको लेके चलती हूँ, चलिए मैं आपको लेके चलती हूँ।
वही मैं अभी थोड़ी देर पहले कह रहा था ना साकेत जी, मैं भी थोड़ी देर पहले पहले कह रहा था कि ये लोग दोषी करार दे देते हैं, सीधा आरोप नहीं लगाते, सीधा दोषी करार देते हैं।
दिल्ली में बैठे, दिल्ली में बैठे मैं आपको लेके चलती हूँ। पंजाब में जाते हैं, पंजाब में जाते हैं तो क्या बोलते हैं, एस वाई एल पर HARYANA का हक नहीं है। HARYANA में आके किस मुंह से आप पानी मांगते हैं?
हाँ तो उसमें कोर्ट कोर्ट में, सुप्रीम कोर्ट में फैसला है ना, वो सुप्रीम कोर्ट जो फैसला देगा वो मा, वो मान्य है, जो सुप्रीम कोर्ट का फैसला है वो मान्य है।
आप क्या फैसला है, क्या फैसला है? आपको फैसला ही नहीं मालूम, आपको फैसला ही नहीं मालूम है, आपको फैसला ही नहीं मालूम है। HARYANA में आप किस मुंह से आकर वोट मांगते हैं, उसका भी जवाब दीजिएगा मुझे।
सतबीर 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 सैनी साहब, <clears throat> सतबीर एक सेकंड।
HARYANA में हम HARYANA में हम सुनिए, हम HARYANA में जो वोट मांगेंगे, जो
<clears throat>
जी
युवाओं के जो इन्होंने डी डी ग्रुप की नौकरियां दी थी, उसमें अच्छे अच्छे शिक्षित लोगों को डी ग्रेड की नौकरियां मिली हैं।
हाँ जी, कूद पड़ो अभी बीच में।
हमारा HARYANA में सबसे पहला काम ये रहेगा कि हम हम डी ग्रुप डी ग्रुप वालों को जो योग्यता के हिसाब से नौकरी देंगे।
जो वंदना जी जो कह रही हैं एस वाई एल के मुद्दे पे इन्होंने बड़ी अच्छी बात कही कि वंदना जी ने जो बात की एस वाई एल की बात उठाई,
ग्रेजुएशन कर रखी है, एम बी ए कर रखी है,
मतलब क्या
आ,
उनको
बोल रहे हैं आप, क्या बोल रहे हैं आप, बोल क्या रहे हैं?
आप आप पार्टी का जो याद दिलाया इनको कि पंजाब में कुछ कहते हैं यहाँ कुछ कहते हैं।
जो अप्लाई करेगा उसको नौकरी मिलेगी ना। अरे बी बी सी हमने पूरी तरह से खत्म
मैं वंदना जी से पूछना चाहता हूँ,
डी डी ग्रुप
कर दिया,
सुप्रीम कोर्ट का ऑर्डर
की जो आपने नौकरियां दी
बदली,
आए हुए ढाई साल के
है उसमें अच्छे
भर्ती,
करीब हो गए हैं,
योग्य योग्य व्यक्तियों को भी चपरासी की
सी एल यू जो
इन्होंने क्या कार्रवाई
नौकरी मिली पड़ी है।
कांग्रेस
की नहर
आप कैसी
के समय में होता
निर्माण के लिए?
बातें करते हो?
था उसको सबको बंद कर दिया।
इन्होंने इन्होंने कोर्ट
डी ग्रुप की
तो जो अप्लाई
में
नौकरी जो आपने दी है,
करेगा उसको मिलेगा ना, अप्लाई करेगा उसको मिलेगा।
अपना स्टैंड लिया था कि हम इसका केंद्रीय
अप्लाई करेगा उसको मिलेगा,
योग्यता के हिसाब से
एजेंसी से
उसकी योग
एक तरफ आप
कंस्ट्रक्शन करवाएंगे नहर की, तो क्यों नहीं इस पर काम किया इन्होंने
बेरोजगार है। आज आप उनको पकौड़े तलने के लिए
एक तरफ आप
कुछ?
बोल रहे हैं,
कहते हैं पकौड़ा
क्या इनका स्टैंड है?
पकौड़े तलने से अच्छा है, सुनिए, पकौड़ा तलने कितने बीजेपी के नेता पकौड़े तल रहे हैं हमें आप बताइए, कितने बीजेपी के नेताओं के बच्चे पकौड़े तल रहे हैं, कितना बड़ा बिजनेस कर रखा है वो बताइए आप हमें।
तलना बिजनेस नहीं है, कौन सा बिजनेस छोटा है? कोई छोटा है, कोई बड़ा है, कोई नेताओं को मैंडेट दिया है, नेताओं को मैंडेट दिया है कि जाके सरकार चलाई, वो सरकार चला रहे हैं।
नहीं, आप हमें बताइए ना वंदना जी, आप कहाँ कौ, कौन कौन से पकौड़े, कहाँ आपकी पकौड़े की दुकान बताइए हमें।
मैं काम करती हूँ, मैं खुद काम करती हूँ, मैं काम करती हूँ, काम करने वाली बात हो रही है ना, काम करने वाली बात हो रही है ना।
नहीं, बात पकौड़े तलने की हो रही है, युवाओं से आप पकौड़े तलवाओ, उनकी योग्यता के हिसाब से रोजगार दो उन्हें आप।
अरे आप क्या करते हैं? आप बातें बनाइए बैठ के, आप बातें बनाइए बैठकर, आपका काम बातें बनाना, धरने पे बैठिए।
अच्छा वंदना पोपली जी, एक सवाल का जवाब दीजिए कि ठीक है, केंद्रीय लेवल पर दो करोड़ नौकरी की बात सामने आई थी, आपके कुछ प्रवक्ता हैं जो इस बात को डिनाई करते हैं कि ऐसी कोई बात कही नहीं गई थी रिकॉर्ड में कहीं।
जी मैं जवाब दूंगी।
दूसरी चीज़, HARYANA में रोजगार की बात सामने आई थी, दो लाख नौकरियां हर साल देने की बात सामने आई थी। क्या रोजगार के मसले पर आपको नहीं लगता कि विपक्ष जो है वो बहुत अच्छे तरीके से घेरेगा इस बार विधानसभा चुनाव के दौरान आपको?
देखिए, मुझे लगता है कि HARYANA की जनता ने, जो हमारे युवा हैं वो इस चीज़ को समझ चुके हैं।
हम्म
मैं जहाँ जहाँ पर भी गई कैंपेनिंग के दौरान तो मुझे ये जवाब मिला कि पहली बार ऐसा हुआ है कि बिना पर्ची और बिना खर्ची के नौकरी मिल रही है।
कितनी कितनी
लेटर घर के अंदर मिलेंगे ना, उस सिस्टम को ठीक करने में टाइम भी तो लगेगा।
पाँच साल लगेंगे, पाँच साल,
नहीं तो फिर
मुख्यमंत्री जी, अरे आप बीच में मत बोलिए प्लीज़, आप आप बीच में मत बोलिए, अपना सिस्टम ठीक कर लीजिए पहले।
पाँच साल लग जाएंगे सिस्टम को सही करने में। हमारा सिस्टम बिल्कुल ठीक है, हमारे सिस्टम पे कोई प्रश्न चिन्ह नहीं है।
आप अपना पार्टी का सिस्टम ठीक करिए। अगर आपको चिल्लाना है, चिल्लाकर आपने डिबेट खराब करनी है, चिल्लाकर आपने डिबेट खराब करनी है तो आपकी मर्जी है, मैं भी चिल्ला लूंगी।
इतने मोदी मोदी सरकार के दबाव के बाद भी हमारा एकदम प्रश्न, कोई प्रश्न चिन्ह नहीं है हमारे पास में।
जब मैं जवाब दे रही हूँ तो आप जवाब देने दीजिए, जवाब देने देंगे किस तरह से करिए।
आपको आप डिबेट उस तरह से करिए ना आप।
साकेत प्रश्न पूछ रहे हैं, जवाब आपको दूं मैं मैं उसके बाद का जवाब तो देने दीजिए मुझे। कोई तरीका होता है या नहीं होता?
जी
देखिए, मैं आपको बताना चाहूँगी कि मुख्यमंत्री जी कहते हैं कि हमने बी बी सी को ख़त्म किया है। जो अपनी जेब में बदली और भर्ती की पर्ची लेकर चला करते थे, उसमें समय लगा है, गड्ढों को भरने में समय लगता है, लेकिन जब आधार बन जाता है तो इमारत बहुत अच्छी बनती है। हम उस इमारत की तरफ चल रहे हैं। फिर भी आपको मैं आंकड़े देना चाहूँगी। यहाँ पर ई पी एफ ओ के आंकड़ों के हिसाब से सोलह महीने में तकरीबन सोलह दो करोड़ रोजगार के अवसर प्राप्त हुए हैं। और आगे आने वाले समय में आप देखेंगे जो हमारा युवा है बिना किसी पैसे के, बिना किसी अप्रोच के नौकरी लगेगा, अभी भी लग रहा है, और आने वाले समय में भी जो नौकरियां हैं बिना किसी खर्चे पर्चे के योग्यता से।
ठीक है, इस पर मैं काउंटर लूंगा, इस पर काउंटर लूंगा। एक सेकंड एक सेकंड एक सेकंड धर्मेंद्र जी, एक सेकंड। सतबीर सैनी साहब, ये रोजगार के मसले पर आपका काउंटर।
ये क्या काउंटर करेंगे? इनके इनके जो हेड हैं, इनके हेड हैं जेल में इसीलिए बैठे हैं, इनके हेड जेल में इसलिए बैठे हैं कि इन्होंने नौकरियां नहीं दी ढंग से।
देखिए देखिए वंदना जी ने जो बात कही है, ये सरकारी नौकरी की बात कर रही है, सरकारी नौकरी की बात करते हैं ये। देखिए ये एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटी थी, वो तो उन्होंने खत्म कर दी।
सबसे बड़ा करप्शन का काम तो इन, इनके हेड ने किया।
अब सुनिए वंदना जी, सुनिए सुनिए,
कह रहे जेल में बैठे बताइए,
सुनाइए सुनाइए सुनाइए।
अब सुनिए वंदना जी, आप दो करोड़ की बात कर रहे हैं, आप उसके ये आंकड़े तो कभी भी नहीं आए।
ये भागीदार नहीं थे।
दो आंकड़े कहां से आगे दो करोड़ के आंकड़े की जो बात कर रहे हैं आप, ये कभी भी नहीं दो करोड़ के आंकड़े आए।
छोड़ चुके थे हम, भागीदार होते तो साथ में जेल में होते।
देखिए देखिए मैं ये कह रहा हूं, आपने साढ़े छह लाख करोड़ के एम ओ you sign किए थे।
जेल में वो है जिसने गलत किया।
सुनिए अब आप बात सुनिए, साकेत जी रोकिए इनको, बात मेरी मेरी बात का जवाब देंगे। साढ़े साढ़े छह करोड़ के एम ओ you sign हुए थे, कितना इन्वेस्टमेंट आया, कितना एफ डी आई आया, कितने से नए रोजगार पैदा हुए। बात ही नए रोजगार सृजन करने की। सरकारी नौकरियां जितनी खाली वैकेंसी होती है तो रूटीन का काम है, उसमें कोई आपकी बड़ी उपलब्धि नहीं है। दूसरी बात भाई, हमने ईमानदारी से की, ईमानदारी से तो करने की जिम्मेदारी हर सरकार की है, करनी चाहिए। उसमें उसमें क्यों सा आप एहसान करते हैं इस बात के लिए? आपने ईमानदारी से सभी सरकार की जिम्मेदारी होती है।
कौन बोल रहा है?
फिर आगे आ जाती है बात जो नोटबंदी नोटबंदी के बाद जो एम एस एम ई बंद हुई उसमें कितने रोजगार चले गए, कितने रोजगार चले गए?
कौन बोल रहे हैं? ओम प्रकाश चौटाला जी जेल में क्यों हैं? अगर सभी की जिम्मेदारी ईमानदारी से नौकरी देने की है तो ओम प्रकाश चौटाला जी जेल में क्यों हैं?
बारह लाख करोड़ से ज्यादा के, बारह लाख से करोड़ के, सुनिए मेरी बात, बारह लाख, अरे बारह, सुनिए मेरी बात, बात सुनिए, उस बात का पंद्रह साल की बात आज उसका उसका उनकी सजा मिल चुकी है, उसका बात का मतलब नहीं है इस बात में। आप नहीं बच सकते अपनी जिम्मेदारी से। आपने जो आपने आपका मैनिफेस्टो था, आपने दो करोड़ रोजगार देने की बात की थी, वो उसकी जवाबदेही आपकी बनती है। ये आप इधर उधर की बातें करके नहीं बच सकते। आप बारह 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 लाख करोड़ के जो एन पी ए हुए हैं अकाउंट, उसमें एम एस एम ई फैक्ट्रियां, छोटी फैक्ट्रियां, स्मॉल स्केल मीडियम स्केल बंद हुई हैं, उससे रोजगार बेरोजगारी कितनी बड़ी, उसका कोई अंदाजा है आपको?
एस एस सी में छापा लग गया
आपके पास कोई आंकड़ा नहीं है ना आप उसका जवाब दे सकते। आप इधर उधर की बातें घुमाते हैं, जलेबी की तरह घुमा देते हैं बातों को।
ठीक है, इसी इसी मसले पर बालमुकुंद शर्मा साहब, बालमुकुंद शर्मा साहब रोजगार के मसले पर जो वंदना पोपली जी ने बात की है,
आप इस बात का जवाब दे दीजिए मेरे को, ये एन पी ए हुए हैं। हाँ।
जी बना।
आपका काउंटर।
अब मैं ये मैं बिल्कुल आपने ठीक कहा, रोजगार की वंदना पोपली जी बिल्कुल झूठ बोल रही हैं। देखिए ये कोई रोजगार सर्जन की बात हम कर रहे हैं, ये जो लोग रिटायर हो गए उनकी जगह नई भर्ती कर दी और ये कहते हैं ईमानदारी, भाई ईमानदारी तो करनी चाहिए, ये तो कोई विषय इनको इस तरीके से लेकर जाना चाहिए। और अगर फिर ईमानदारी की बात करते हैं, आप देखिए एस एस सी में छापा पड़ा सी एम फ्लाइंग स्क्वाड का, आज भी पांच छह आदमी अंदर जेल में है, पांच छह जो कर्मचारी है जो घपलाबाजी कर रहे थे वो जेल में है। देखिए मैं एक चीज कहना चाहता हूँ, वंदना वंदना पोपली जी बड़े अच्छे तरीके से अपनी बात रख रही हैं और मैं मैं समझता हूं कि उनको इस अच्छी तरह बात रखने में सच्चाई के साथ और आंकड़ों के साथ पेश करना चाहिए। साकेत जी, जिस तरीके से दो करोड़ देश में इन्होंने बात करी थी, दस लाख प्रदेश में भी इन्होंने बात करी थी, दस लाख के हिसाब से पचास लाख हो जानी चाहिए थी। मैं कहता हूँ दो लाख के हिसाब से भी चलो ये दस लाख दे देते। आज तक केवल पूरे पांच साल में तीस पैंतीस हजार नौकरियां भर्ती हुई हैं और उसमें भी ये बहुत डंका पीटते हैं। केवल जींद बाई इलेक्शन में वोट बटोरने के लिए डी ग्रुप की कुछ लोगों की भर्तियां इन्होंने निकाली और उसमें इन्होंने बड़ा डंका पीटा कि हमने ईमानदारी, जबकि इससे ज्यादा बढ़ के ईमानदारी कांग्रेस के शासनकाल में रही है। जो चिल्ला चिल्ली इन्होंने की है, जो इन्होंने इस तरह के बेहुदा बयान लगाए हैं, आज तक जब से देश आजाद हुआ है कांग्रेस का कोई भी नेता जेल में नहीं है किसी अपराध के उसमें।
बा, बालमुकुंद शर्मा साहब एक एक सवाल का जवाब दीजिए मुझे। बालमुकुंद शर्मा साहब एक सवाल का जवाब दे दीजिए मुझे, एक एक सवाल का जवाब बालमुकुंद शर्मा साहब, अगर आप जैसे कुछ महीने बचे हुए हैं, आपने जींद बाई इलेक्शन की बात की कि उससे पहले ग्रुप डी में जिस तरीके से भर्तियां निकाल दी, अगर इस विधानसभा चुनाव से पहले कुछ और भर्तियों का एक दौर चल जाता है फिर तो आराम से सुपड़ा साफ कर देंगे ये फिर।
जी साहब बोलो जी। नहीं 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 सर नहीं, देखिए एक, एक मेरी बात सुनिए, वो दौर वो तो अधिकार है जनता का, जो खाली पोस्टें पड़ी हैं वो इनको भरनी चाहिए, वो तो जनता का अधिकार है। सारे डिपार्टमेंटों में काम प्रभावित हो रहा है, पोस्टें खाली पड़ी है, वेकेंट पोस्ट पड़ी है, बल्कि वेकेंट क्रिएट करनी चाहिए इंटरप्राइजेज ब्यूरो को जाकर के इनको सरकार को और क्रिएट करनी चाहिए।
ठीक है, ए, एक रिएक्शन धर्मेंद्र हिंदुस्तानी साहब, धर, धर्मेंद्र जी से, धर्मेंद्र जी आपका काउंटर।
मैं कहता हूँ नौकरी लगानी चाहिए।
बालमुकुंद जी, ये जो पहली भी सरकार है वो इसी तरह से तो करती आई है। जब जब पूरे साल तो युवाओं को तरसाएंगी नौकरी के लिए, और जब इलेक्शन नजदीक आ जाएंगे तो उनको नौकरियां प्रोवाइड कराती हैं, फिर उनको लालच देंगे कि हाँ भाई हमें हम ये नौकरी दे रहे हैं आपको। उस भाव में कुछ युवा बह बह भी सकते हैं, इसमें कोई लंबी चौड़ी बात नहीं है। अभी पहले मोदी जी भी पहले चौकीदार हुआ करते थे, रिजल्ट से पहले, और जिस दिन रिजल्ट आ गया शाम को उस दिन अपने नाम के आगे से चौकीदार हटा लिया। अब ये जो छोटे चौकीदार है खट्टर जी, इन्होंने अभी चौकीदार लगा रखा है, ये भी इलेक्शन की वेट कर रहे हैं, हारे हैं जीते चौकीदार तो इनको भी हटाना पड़ेगा।
जी बिल्कुल
क्या किस तरह की मतलब इनका व्यू क्या है, इनकी समझ ही नहीं है, इनमें सोच ही नहीं है। चौकीदार लगा रहे हो आप। आप समझ के देखिए इस बात को, को कौन माँ बाप अपने बच्चे को चौकीदार बनाना चाहेगा? सोच के देखिए, ये देश की जनता को सोचना चाहिए कि क्या चौकीदार, जो चौकीदार होंगे वो किस तरह का सुरक्षा कर सकते हैं।
बिल्कुल बिल्कुल ठीक कह रहे हो आप।
मैं इनकी बात मानता हूं, चौकीदार अच्छी सुरक्षा कर सकता है, पर चौकीदार देश का निर्माण
जल्दी से वरना पोटली जी, जल्दी
मैं
निर्माण में थोड़ा सा,
से आपका कमेंट, उसके बाद वाइंड अप करेंगे।
मैं देखिए, बड़ी हैरानी की बात है कि आप चौकीदार शब्द पे इतना ज़्यादा ऐतराज़ जता रहे हैं। क्या देश का चौकीदार बनना गलत है क्या? मोदी जी क्या देश के चौकीदार नहीं?
कौन से देश के चौकीदार बन गए?
बीच में मैं आपके बीच में बोली हूँ, मैं आपके बीच में बोली हूँ, बिल्कुल देश के क्या, तो एक बात बताइए, सेना के नाम पे कौन मांग रहा है?
कभी आप कहते हैं विकास विकास के एजेंडे पे वोट मांग रहे हैं, आप अपनी बात पे स्टैंड नहीं रह रहे हो। कौन फिर सेना के नाम पे क्यों वोट मांगा आपने? आपने शहादत के नाम पे वोट क्यों मांगा?
सेना की किसने मांगा, किसने मांगा, किसने मांगा, किसने मांगा?
आप वीडियो उठाइए इलेक्शन टाइम की, आप इलेक्शन टाइम की मोदी जी की वीडियो उठाइए और तब हमें बताइए कि उन्होंने सेना के नाम पे वोट मांगी नहीं मांगी, उन्होंने शहादत के नाम पे वोट मांगी नहीं मांगी, ना मोदी ने अपने नाम पे वोट मांगी ना बीजेपी के नाम पे वोट मांगी।
मुझे ये बताइए। मुझे इंदिरा गांधी जी, इंदिरा गांधी जी के नाम पर ये बोला करते थे कि दो थप्पड़ मारे और पाकिस्तान के दो हिस्से कर दिए, ये क्यों इसका क्रेडिट लेते हैं?
चलिए ठीक है, हम्म
और मुझे एक बात बताइए, आप यहाँ पर बार बार बात कर रहे हैं,
साकेत जी, वंदना जी से कहिए मेरी बात का जवाब दें। एन पी ए पे, एन पी ए पे जवाब दें। आप जवाब मांग रहे तो जवाब दें एन पी ए पे। इतनी अनएम्प्लॉयमेंट बढ़ी है इतने एन पी ए होने से।
आपको हर एक जवाब मिलेगा और जनता को मालूम है कि इस बार किन पार्टीज को बिल्कुल बाहर
जी
जी चलिए ठीक है, ये ये चर्चा लगातार आगे बढ़ती रहेगी।
रखना है। और आप बार बार यहाँ पर ईमानदारी की बात कर रहे थे।
आप सभी खास मेहमानों का बहुत बहुत शुक्रिया हमारे साथ चर्चा में शरीक होने के लिए, बहुत बहुत शुक्रिया आप सबका।
नहीं, इसका जवाब।
क्योंकि वक्त कम है लेकिन इलेक्शन जैसे जैसे नजदीक आएंगे ये सिलसिला हमारा लगातार आगे बढ़ता चला जाएगा और इसी मसले को लगातार हम आगे लेकर जाएंगे कि राजनीतिक दलों की तैयारियां और रणनीति किस तरीके की है और क्या होनी चाहिए। एक छोटा सा ब्रेक, खबरों का सिलसिला लगातार जारी है। नमस्कार।